एक सरकारी अधिकारी ने कहा है कि बारत की मिलों को इन्वेंटरी को कम करने और अधिशेश उत्पादन के बावजूद घरेलुक कीमतों में मजबूदी सुनिश्चित करने के लिए 2021 में सरकारी प्रोचसान के बिना 6-7 मिलिन टन चीनी निर्यात करने की आवशकता है दुनिया के दूसरे सबसे बड़े उत्पादक द्वारा चीनी का निर्यात वैश्वी कीमतों को सीमित कर सकता है जो इस महीने 4-4,5 साल के उच स्थर पर पहुँच गया है इस उम्मीद में कि शीर्च उत्पादक ब्राजील से आपूर्ती सुखे और ठन के परिणाम स्वरूप घट जाएगी खादे और सार्जरिक वितन विभाग के साहिव सचीव सुबोध कुमार सिंग ने मंगलवार को एक वैबिनार में कहा था कि चीनी मिलो को उच अंतराश्टी कीमतों का लाब उठाना चाहिए और अधिक्तम मातरा में निर्यात करना चाहिए सुबोध कुमार सिंग ने कहा है कि पिछले सीजन में रिकॉर्ड 7.2 मिलियन टन चीनी की शिपिंग के बाद भारती मिलो ने अब तक 1 अक्टूबर से 2021-22 विपरन वर्ष में 1.8 मिलियन टन निर्यात करने के अनुबंद पर हस्ताक्षर किये हैं उनका कहना है कि अफगानिस्तान और श्रीलंका प्रमुक खरीदारों में से थे लेकिन दोनों की मांग स्थानी कारणों से बादेत हुई है और मिलो को ने बजार खोजने की जरूरत है जो ब्राजील पर निर्वर्थे विशलेशक ने वेबिनार को में बताया कि वैश्विक कच्चे चीनी की कीमतों 20 सेंट प्रती पाउन से उपर उठाने की जरूरत है ताकि भारत चालू वर्ष में 5-6 मिलिन टन का निर्याद सुनिश्चित कर सके क्योंकि सरकार सबसीडी प्रतान नहीं कर रही है नहीं दिल्ली ने पिछले तीन वर्षों से निर्याद सबसीडी बंद कर लग दी है सेयुक्त सचीव सुबोध कुमार सिंग ने कहा है कि चीनी मिले चालू वर्ष में 35 लाग टन चीनी को इथेनौर उतपादन के लिए मोड़ सकती है और इससे उतपादन 30.5 मिले टन तक सीमित हो जाएगा लेकिन ये 26.5 मिले टन की स्थानिय खपत से अधिक होगा उन्होंने कहा है कि निर्याद और इथेनौर उतपादन की ओवर रुख करने से अगले विपणन 70 की शुरुवात में चीनी का बंडार 37 लाग टन तक कम हो सकता है जो इस साल 90 लाग टन था विरुड़ पोर्ट, मारकेट टाइम्स टीवी